नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। सबसे प्यारा रिश्ता है पति पत्नी का, जो एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं, हर कदम पर साथ देते हैं और दो लोग एक ऐसे राह पर चलते हैं जो एक नया घर परिवार बनाते हैं, एक संसार बनाते हैं। लेकिन जब दोनों में ही ना बने, जब दोनों ही एक दूसरे की बातों के विरोध में बोलें या फिर एक दूसरे की भावनाओं को नहीं समझ पा रहे हैं, तब परेशानी होती है। तो रेस्पेक्ट भी बना रहे, एक दूसरे को दिल से समझें भी। इसके लिए आज हम एक छोटा सा प्रयोग आपके लिए लेकर आए हैं। देखिए, आपके घर में चाय तो बनता होगा, अगर हो सकता है कई घर ऐसे भी हैं जहाँ लोग चाय नहीं पीते, तब आपके घर में जो भी मीठी वस्तु बने उसी में ये प्रयोग कर लीजिएगा, अगर चाय नहीं बनती है तो। और अगर बनती है तो चाय के साथ ये प्रयोग करें। करना क्या है, पत्नियां ये प्रयोग करेंगी। आप पति हैं, आप चाहते हैं आपकी पत्नी आपकी बात सुने, आपकी बात माने, तो ये प्रयोग आप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कहने का तात्पर्य, ये एक खूबसूरत सा प्यारा सा वशीकरण है जो जीवन साथी, प्रेमी प्रेमिका या फिर रिश्तों में जो अपनत्व का भाव होता है। कई बार होता है बहू है सासू माँ से नहीं बनती, सासू माँ को बहू से नहीं बनती, बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, माँ को बेटे से नहीं बनती, तो आप भी ये प्रयोग कर सकते हैं प्रेम बढ़ाने के लिए। करना क्या है, ये प्रयोग याद रखिए, प्रेम पाने के लिए, प्रेम बढ़ाने के लिए है। तो इस प्रयोग को करने के लिए अगर आप पति पत्नी प्रेमी प्रेमिका है तब ये प्रयोग दूसरे तरीके से किया जाएगा, और अगर बाकी के रिश्तों में प्रेम बढ़ाना है तब ये प्रयोग दूसरे तरीके से किया जाएगा, यानी दो तरीके से ये प्रयोग होगा। अगर आप प्रेमी प्रेमिका हैं, पति पत्नी हैं, तब प्रयोग कैसे करेंगे? आपको लेना है तीन हरी इलायची। किस दिन? किसी भी शनिवार, रविवार, मंगलवार, किसी भी दिन ले सकते हैं। लेकर अपने शरीर में टच कर लें। वैसे तो नियम है पसीना लगा लें, शरीर में टच कर लें। इसके बाद आप इसको जो भी आपने वस्त्र पहने हैं उसमें आप रख कर गांठ लगा दें। अब जैसे आपने सूट पहनी है, दुपट्टा है, उसमें रख कर दुपट्टे में गांठ लगाएं। आपने जीन्स पहनी है, आपके पास रुमाल है, उसमें लगाइए। आप साड़ी पहनी है तो साड़ी के पल्लू में इसको बांध लें। अगले दिन इस इलायची को आप निकाल लें, फिर आप धोइएगा कपड़ा निकाल लें। अब इस इलायची को अगर आप चाय बनाने जा रही हैं तो चाय में कूटकर मिलाकर, अब तीन इलायची या ढेर सारा इलायची दे देंगे तो चाय का टेस्ट भी बेकार हो जाएगा। तो आप इसका प्रयोग आप दो चार दिन में भी थोड़ा थोड़ा करके, दो चार दाने करके डाल डाल के कर सकते हैं। तो ये प्रयोग आप कीजिए जो पति पत्नी प्रेमी प्रेमिका हैं उनके लिए। लेकिन अब रिश्ता आपका दूसरे तरह का प्यार का तब तब आप शरीर का पसीना नहीं लगाएंगे इस इलायची में। अब सास बहू हैं, माँ बेटा है, बहुत तरह के रिश्ते होते हैं, प्रेम से जुड़ा हुआ, बच्चे हैं नहीं मानते, आप चाहते हैं कि बच्चे आपकी बात माने, प्रेम भाव से रहें, तब पसीना में मत लगाइएगा इलायची, बल्कि इन तीन इलायची को आप अपने पास रखिए, अपने पॉकेट में रख सकते हैं, कहीं भी बांध के पल्लू वगैरह में रख सकते हैं। और फिर आप यही प्रयोग चाय, खीर, आपके घर में सेवइयाँ बनती है या हलवा बनता है, उसमें डालकर खिला सकती हैं। प्रेम बढ़ेगा, एक दूसरे का सम्मान भी करेंगे और कहना भी मानेंगे। बहुत सिंपल प्रयोग है, लेकिन असर जरूर मिलेगा देखने को। हम आपसे विदा लेते हैं। अच्छी लग रही हो तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा, अपनों से शेयर कीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।